हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे घर की नॉर्मल सी चीज़ों से झटपट 10 मिनट में बन जाने वाली ये corean recipe potato mashroom noodles. ये बहुत चटपटे बनते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं और बहुत जल्दी भी बन जाते हैं। तो इन्हें बनाने के लिए हमें सबसे पहले लेना होगा उबले हुए आलू। तो हमने पाँच से छः मीडियम साइज़ के आलू उबाल कर छील लिए हैं। मैंने इन्हें प्रेशर कुकर में ही उबाल लिया था क्योंकि मुझे अंदाज़ा था कि ये ओवर कुक नहीं होंगे। अगर आपको डर लगता है कि ये ओवर कुक ना होने पाए, क्योंकि इनमें ये आपको ख़ास ख्याल रखना है कि ये बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं पकने चाहिए, तो आप इन्हें पहले से छील कर इनके पीसेस पीसेस करके किसी खुले बर्तन में आप इन्हें उबाल लीजिए, जिससे ये ज़्यादा ना पकने पाए। और इस तरीके से हमने ये गर्म ही थे तो हमने इन्हें पहले स्पून की हेल्प से इस तरीके से तोड़ लिया है। आप चाहें तो इन्हें कद्दूकस भी कर लीजिए। बस कद्दूकस करने से ये कभी-कभी थोड़ा सा मैसी ज़्यादा हो जाते हैं, तो हम इन्हें हाथों से ही मसलने वाले हैं। हाथों से मसल मसल कर इनको डो के फॉर्म में लाना है और इनमें लम्स बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए। आपको इस तरीके से इन्हें अच्छे से मसल लेना है। तो इस तरीके से हमने इन्हें अच्छे से मसल लिया था और अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन चम्मच पहले हमने भर भर के इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप बेशक इसमें मैदा डाल सकते हैं। मैदे से भी इसका टेस्ट अच्छा ही रहता है, बेकार नहीं होता है। बस ये हेल्दी ज़्यादा हो जाते हैं कॉर्नफ्लोर डालने से, इसलिए मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर मिक्स किया है। तो तीन चम्मच मिलाने के बाद में हम इन्हें आपस में फिर से मिक्स करेंगे। पानी बिल्कुल भी हमने ऐड नहीं किया था। और तीन चम्मच डालने के बाद में जब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लिया था तो मुझे ज़रूरत महसूस हुई थी, मैंने एक चम्मच भर के और डाला है। तो कुल मिलाकर चार चम्मच भर भर के हमने इसमें कॉर्नफ्लोर डाल दिया है। और बस अब हमें डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये इतने से एकदम परफेक्ट डो में तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, ये बढ़िया से बन गया है। और अब हम इसे एक बाउल में अलग रखेंगे और एक ले लेंगे प्लेट। एक छोटी सी कटोरी में हमने ऑयल लिया है जिसकी हेल्प से हम अपने मशरूम तैयार करेंगे। तो इस तरीके से हमने एक छोटे से नींबू, जो छोटा वाला नींबू होता है उसके आकार का हम एक बॉल बनाएंगे। बॉल हमने बना लिया है और इन्हें शेप देने के लिए हमने एक प्लास्टिक की बॉटल ली हुई है। तो आपके पास अगर कांच की बॉटल है तो आप कांच की बॉटल यूज़ करिए, वरना आप प्लास्टिक की बॉटल से भी बना सकते हैं। तो हर बार आपको अपनी बॉटल को ऑयल में डिप करना होगा और इस तरीके से आपको शेप दे देना होगा, तो ये मशरूम शेप में आ जाएंगे। मैं आपको फिर से एक बनाकर दिखा देती हूँ।
हमने एक छोटा सा बॉल बनाया अपने हाथों से, डिप किया ऑयल में अपनी बॉटल को और इस तरीके से इसमें शेप दे दिया। और बस इसी तरीके से हमने अपने सारे मशरूम बना लिए। तो हमारे सारे मशरूम नूडल्स बनकर रेडी हैं और अब हम इन्हें बॉईल करने वाले हैं। तो चलिए बॉईल करने के लिए हमने एक कढ़ाई ले ली है, छोटी कढ़ाई थी लेकिन ये चौड़े मुंह वाली थी और चौड़े मुंह वाला ही बर्तन आपको लेना है जिससे आपके जो ये मशरूम हैं इनको फैलने की जगह मिल सके। तो आपको पहले पानी बहुत हाई हीट पे करना है, मतलब ये अच्छे से उबलने लगे पानी। उसके बाद में हमने दो चम्मच के करीब इसमें ऑयल डाल दिया था और जब ये बहुत बढ़िया से गर्म हो जाए, उबाल आने लगी इसमें, तब हम इसमें एक एक करके अपने सारे मशरूम डाल देंगे। तो एक एक करके आपको मशरूम इसलिए डालना है कि जो पानी का हीट है वो एकदम से लो ना हो जाए। और बस सारे मशरूम डालने के बाद में हमें बस एक मिनट का ही वेट करना होगा। थोड़ा सा हम एक स्पून से हल्का हल्का इनको मूव कर देंगे इधर से उधर। और दो से तीन मिनट में ही ये सारे मशरूम जो हैं ऊपर की तरफ आ जाएंगे। और जब ये ऊपर की तरफ आने लगे तो इसका मतलब है कि ये कुक हो गए हैं। तो ये देखिए हमारे सारे मशरूम ऊपर की तरफ आ गए हैं और ये बढ़िया से कुक हो गए हैं। दो से ढाई मिनट ही लगे थे इन्हें इस फॉर्म में आने में और अब हम इन्हें बाहर निकालने वाले हैं। तो चलिए हम इन्हें बाहर निकालने के लिए एक बाउल में लेंगे ठंडा पानी। तो हमने ये फ्रीज़र से अपने निकाल कर ठंडा सा पानी ले लिया था और इन्हीं में इन्हें डालने वाले हैं हम, जिससे इनकी जो cooking की जो प्रोसेसिंग है वो यहीं पे रुक जाए। तो इस तरीके से हमने अपने सारे मशरूम को एक बाउल में डाल लिया है ठंडे पानी में और आधे मिनट के बाद में हम इन्हें फिर से निकालेंगे और दूसरे बाउल में डाल देंगे।
तो बाउल में निकालने के बाद में हम इन्हें रेडी करेंगे चिली गार्लिक सॉस के साथ। तो हमने पहले डाल दिया इसमें कुछ कटी हुई हरी मिर्ची और एक चम्मच भर के हमने इसमें डाल दिया है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। एक चम्मच के करीब हमने डाला है इसमें पिसा हुआ शक्कर यानी चीनी और थोड़ा सा हमने इसमें नमक ऐड किया है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच विनेगर। ये घर का बना हुआ विनेगर है, आपका मार्केट का है तो आप मार्केट का डाल दीजिए। और अगर आपको सोया सॉस का टेस्ट पसंद है तो आप इसकी जगह पे दो चम्मच सोया सोया सॉस डाल लीजिए। और अब हम लेंगे एक पैन, उसमें डालेंगे तीन चम्मच के करीब ऑयल, हम रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रहे हैं। और एक चम्मच इसमें डालेंगे सफ़ेद तिल और इसमें डाल देंगे अपना कुटा हुआ लहसुन दो चम्मच के करीब और इसे धीमी धीमी आंच पर हम भूनेंगे। तो जैसे ही हल्के सुनहरे कलर का हो जाएगा, हम इसे हटा लेंगे। सफ़ेद तिल से बहुत अच्छा टेस्ट आता है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए अच्छे से फ्राई हो गया है और अब हम इसे डाल लेते हैं अपने नूडल्स में। तो सारी चीज़ें डालने के बाद में हमने इसे अपने हाथों से ही मिक्सअप कर लिया है, क्योंकि स्पून को डालने से मेरा बाउल थोड़ा सा छोटा था और ये जो हमारे मशरूम के पीसेस हैं ये कट सकते थे बीच से। तो मैंने अपने हाथों से ही इसे अच्छे से मिक्स कर लिया आपस में और बस रेडी हैं ये खाने के लिए। एक प्लेट में इन्हें हम सर्व कर देंगे। ये बहुत टेस्टी बने थे, सबको बहुत पसंद आए थे। मैंने इन्हें एकदम देसी अंदाज़ में बनाया है, आप इन्हें इसी तरीके से ट्राई करिएगा और कमेंट बॉक्स में आकर हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसे लगे। video को शेयर ज़रूर करिएगा। अगर अब तक अभी आपने हमारी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मेरे गले में अभी प्रॉब्लम है, मुझे बोलने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है तो इसके लिए सॉरी गाइज़। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।